हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे सुपर tasty और यमी मटन का yakhni pulao. सिंपल सी रेसिपी है लेकिन खाने में बहुत tasty लगती है। ज़रूर ट्राई करिएगा और हमेशा की तरह रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने कुछ स्पाइसेस ऐड किए हैं। एक टेबलस्पून अच्छे से ऊपर तक भर के सूखा धनिया, एक टीस्पून हमने लिया है ज़ीरा और डेढ़ चम्मच मैंने लिया था सौंफ। तो इन सारी चीज़ों को हम मीडियम ग्राइंड कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा फाइन नहीं करना है, बस इस तरह से दरमियाना सा ही मैंने ग्राइंड कर लिया था। अब दूसरी तरफ मैंने आधा किलो मटन लिया है, तो ये स्पाइस मिक्स मैंने तीन चौथाई हिस्सा ऐड कर लिया है, एक चौथाई हम गार्निशिंग के लिए साइड में रख देंगे। एक तेज़पत्ता, एक चम्मच बिल्कुल ऊपर तक अच्छे से भर के आपने अदरक लहसुन लेना है। तीन से चार हरी मिर्चें, इसको क्रश या चॉप करके ऐड कर ले, जितना आप स्पाइसी खाते हैं उस हिसाब से। तीन से चार टेबलस्पून यानी कि पाव कप के आसपास मैंने लिया है गाढ़ा दही। एक आधा नींबू निचोड़ लेंगे तो इससे ये चटपटी सी बन के तैयार होती है। बीज हटा लें। एक दालचीनी का टुकड़ा, दो से तीन हरी इलायची, दो से तीन लौंग और मैंने साथ में ऐड किया था एक बड़ी इलायची। आप चाहें तो बादियान वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, जो स्पाइसेस आपके घर में अवेलेबल है वो आप ऐड कर लें। तो बस इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मटन को जितना ज़्यादा मैरिनेट करो उतना ही वो फ्लेवरफुल बन के तैयार होता है। मैंने इसको सिर्फ आधा घंटा मैरिनेट किया था, आप चाहें तो मैक्सिमम दो घंटा इसको मैरिनेट कर लें। अब दूसरी तरफ प्रेशर कुकर में मैंने ऑयल ले लिया है, आप चाहें तो थोड़ा सा देसी घी भी ऐड कर लें साथ में, तो इससे पुलाव का टेस्ट एनहांस होकर ही आता है। एक बड़ा मैंने लिया था प्याज और इसको अब हम फ्राई कर लेंगे। तो पुलाव का कलर डिपेंड करता है प्याज के ऊपर और टेस्ट भी ख़राब हो जाता है अगर बहुत ज़्यादा आपने इसको ब्राउन कर लिया हो तो। तो इसको बस हमने लाइट गोल्डन ब्राउन ही करना है। बस एक बार इस तरह से थोड़ा सा गोल्डन दिखाई देने लगे तो फिर हम इसमें ऐड कर देंगे मैरिनेट किया हुआ मटन। बोल को क्लीन करके सारा मसाला हम वो भी ऐड कर लेते हैं इसके अंदर। फ्लेम मैंने इस समय हाई ही रखा है। तो मटन को प्याज के साथ पहले हम एक मिनट के लिए भून लेते हैं। बस जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और भुन जाए तो फिर हमने इसके अंदर ऐड करना है थोड़ा सा पानी। दही और मटन अपना पानी रिलीज़ कर लेंगे, पर मटन को कुक होने के लिए थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है, इसलिए एक आधा ग्लास पानी मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। इसको अच्छे से मिक्स कर लें। मैंने मैरिनेट करते टाइम नमक ऐड नहीं किया था, आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं। इस समय मैं ऐड कर रही हूँ मटन के हिसाब से। एक बार अच्छे से मिक्स कर लें। इसको कवर कर लेंगे और हाई फ्लेम पर एक विसल आने के बाद दस मिनट मैंने सिमर पे छोड़ दिया था। उसके बाद गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है। तो यहाँ देखिए प्रेशर कुकर पूरा ठंडा हो गया था, तो मैं इसको खोल रही हूँ। मटन के पीसेस को चेक कर लेते हैं, ये अच्छे से टेंडर हो गया है। तो गैस का फ्लेम अब हम ऑन कर लेंगे।
तो इसमें जो पानी है वो हमने थोड़ा सा ड्राई आउट कर लेना है, क्योंकि मटन को मैंने ज़्यादा नहीं भूना था। पानी थोड़ा सा जो रह गया है हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट हम कुक कर लेते हैं ताकि ऑयल जो है वो सेपरेट हो जाए। बस ऑयल सेपरेट होता हुआ जैसे ही दिखाई देने लगे तो हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। मैंने टोटली यहाँ पे ढाई ग्लास पानी लिया है। मेरा चावल था आधा किलो यानी कि डेढ़ ग्लास, उसके लिए मैंने ऐड किया है ढाई ग्लास पानी। नमक ऐड कर लेंगे चावलों के हिसाब से। हमने मटन में ऐड किया था, चावल के हिसाब से मैंने अभी ऐड किया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करके फ्लेम आपने हाई ही रखना है ताकि हाई फ्लेम पर बहुत अच्छे से उबाल आ जाए। एक बार उबल जाता है तो हम इसमें ऐड कर देंगे चावल। मैंने यहाँ पे extra long grain basmati चावल का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो सूरती कोलम भी ले सकते हैं। और उसको मैंने आधा घंटा भिगो दिया था, उसके बाद पानी पूरा ड्रेन करके अभी ऐड किया है। फ्लेम हाई ही रखना है, चावल ऐड करते के साथ इसका थोड़ा सा टेम्परेचर लो होगा तो टाइम लगेगा इसको फिर से उबाल आने के लिए। तो बस आप देखिए कुछ देर में इसमें उबाला आ गया है। जैसे इसमें बहुत अच्छे से उबाला आ जाता है, क्योंकि अभी इसमें बहुत पानी है इसलिए आपने गैस का फ्लेम थोड़ा सा मीडियम कर लेना है और कवर करके पाँच मिनट छोड़ लें जब तक चावल पानी अंदर एब्जॉर्ब नहीं कर लेते। तो पाँच मिनट के बाद फिर हम इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए पानी नहीं दिखाई दे रहा है इसके अंदर। तो ये जो मैंने मसाला बनाया था स्पाइस मिक्स, वो मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया है, गार्निशिंग कर ली है और थोड़ा सा हम ऐड कर देंगे food colour. Food colour optional है, अगर आपको पसंद नहीं है तो स्किप कर दें। और दो बूंद मैंने ऐड किया था kevera essence, साथ में थोड़ा सा धनिया पुदीना, आप चाहें तो तला हुआ प्याज और थोड़ा सा देसी घी भी ऐड कर सकते हैं ऊपर से। कवर करके लो फ्लेम पर पंद्रह मिनट के लिए दम कर लें। पंद्रह मिनट के बाद हम इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए पूरी तरह से बन के तैयार हो गया है। चावल बहुत ही खिले खिले और छुट्टे बन के तैयार हुए हैं। ये बहुत ही फ्लेवरफुल और अरोमेटिक सा पुलाव बन के तैयार होता है। आप इसको रायता कचुम्बर के साथ सर्व कर सकते हैं, खाने में सुपर tasty. तो सर्व कर लेंगे इसे। सिंपल और आसान सी रेसिपी है yakhni mutton pulao की, तो ज़रूर ट्राई करिएगा। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। तो हमेशा की तरह रेसिपी को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना काफ़ी है, फिर मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching my video. Take good care. Bye.